उस मंदिर के पुजारी के रूप में जो वन सका हमने वहां इमंदारी से निर्पेक्च वहाउ से अपने कार्ज को बिहार की धर्ती लोकतंत्र की जन्नी है उसकी सेवा में लगे रही नमस्कार मिरणाम बीना है और आप आईबी टी बी देख रहे है आज बिहार विधान सभा का विशे सत्र चला इस तोरान स्पीकर विजे सिन्हा ने इस्तिफा दिया आपको बता दे कि पूर्व अध्यक्ष विजे सिन्हा ने इस्तिफा देने के बाद सीधे विज़िपी कार्याले पहुंचके और वहाँ पर उन्होंने मीविया से बाचित की और ये कहा कि जो भी उन पर आरोप लगाए गए थे वो बे बुनिया थे सबसे पहले सुनिये कि उन्होंने क्या कुछ कहा है बिहार के लोकतंत के सबसे बड़े मंदिर में पार्टी के हमारे सिशस्त नित्रित्व है माननिय परदान मंत्री जी माननिय ग्री मंत्री जी हमारे परदेश अध्धक जी और अपने तमाम नित्यत्त के आदेश से विधान सभाध अध्धक्ष के रूप में जो जिम्मवारी मिला उसका हमने निर्वाहन किया 20 माह तक उस मंदिर के पुजारी के रूप में जो वन सका हमने ओहां इमंदारी से निर्पेक्च भाव से अपने कार्ज को बिहार की धर्ती लोकतंत्र की जन्नी है उसकी सेवा में लगे रही 20 माह के वाद राजनीतिक परिवर्तन के वाद आज अपनी मा की गोद में आए और पंडित दीन द्याल उपाद्याजी डाक्टर स्यामा प्रसाद मुखर जी के चर्णों में अपने सिस को नवा कर इनके सानिद में अपने सिसस्त नित्तित्व के परती आभार वेक्ष करते हुए कि आपने जो जिम्यबारी दिया एक सहिनिक के रूप में जो आदेश कमांडर का मिला इमंदारी से निर्वान किया राष्टवाद के परती अपनी सांस्कृतिक विरासत के परती और विहार के परती सभी लोगों के परती जो हमारा संसकार मिलता है परिवार से जिस परिवार से हम सभी आते हैं राष्टिय स्वयम सेवक संके उस परिवार के संसकार के रूप में शदन में भी हमने सभी को लेकर चला सभका साथ, सभका विकास, सभका विस्वास, सभके परियास का महा मंत्र के द्वारा विहार को बेहतर करने का हमने जो संकल्प लिया है उसको आगे बढ़ाया आपने सुना विजे सिनहा का ये कहना है कि जो भी आरोप उन पर लगाये गए थे वो बे बुन्याते उन्होंने अपने कर्टव्य और निस्था के साथ अपने पद का सम्मान किया लोगतंत्र को बचा के रखा और इस दोरान जो भी कारवाई उन्होंने 20 महीने में की वो निस पक शुरूब से की है आप इन तमाब उद्धो पर क्या सोचते हैं हम तक अपनी राय कमेंट के जरीए दीचें इसके साथ ये अगर अब तक आपने हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और इसे अन्या तमाम खबरों क का आशियाना तो कीजिये हमारे नंबरों पर संपर